Hello everyone, welcome back to our channel. अभी तक हमने EDUTERIA BIHAR CURRENT AFFAIRS का दो सेट कर लिया है, सेट वन और सेट टू। आज हमारा तीसरा सेट है, तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, बिहार लघु उद्यमी योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो आवेदक की न्यूनतम उम्र सीमा 18 वर्ष से लेकर अधिकतम 50 वर्ष के बीच होनी चाहिए। ठीक है, 18 से 50 साल का होना चाहिए इंसान। इस योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए आवेदक की पूरे परिवार की मासिक आय छः हज़ार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो दूसरा भी सही है। इस योजना का लाभ गरीब परिवार के किसी एक सदस्य को ही मिलेगा, जिसके अंतर्गत उन्हें दो लाख रुपए की राशि दी जाएगी, जिसे वापस नहीं चुकाना होगा। ठीक है, तो तीसरा कथन भी सत्य है। इसका हमारा आंसर हो जाएगा डी, यानी कि उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 19 जून को प्राचीन नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा विश्वविद्यालय के नए परिसर का उद्घाटन किया। इस विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो नालंदा कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा। ठीक है, वही विक्रमशिला यूनिवर्सिटी जो है वो धर्मपाल के द्वारा किया गया था स्थापित। ठीक है, नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में पटना के अतिरिक्त बिहार के किन शहरों में मेट्रो परियोजना को शुरू करने का फैसला लिया गया है? तो मुजफ्फरपुर, गया, दरभंगा और भागलपुर, इन सब जगह पे पटना के अलावा मेट्रो बनेगा। ठीक, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में देश का दूसरा और बिहार का पहला विश्व स्तरीय बर्ड म्यूजियम बनाया जाएगा? तो बर्ड म्यूजियम जमुई में बनेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस जिले में 16 से 18 जून तक तीन दिवसीय मिलेट्स महोत्सव का आयोजन किया गया? तो ये पटना में किया गया है। ठीक, नेक्स्ट है, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस जिले के वाल्मीकि नगर में 106 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित इंटरनेशनल नल कन्वेंशन सेंटर और अतिथि परिषद का लोकार्पण किया? तो ये पश्चिम चंपारण। नेक्स्ट है, सीमेंस समूह के द्वारा बिहार के पहले ह्यूमनॉइड रोबोट का डैश का उद्घाटन आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर शरद कुमार यादव द्वारा किया गया। तो इस रोबोट का क्या नाम है? तो सुमेध नाम है। ठीक है, नेक्स्ट, छात्र छात्राओं को तैराकी में भी दक्ष बनाने के लिए किस राज्य ने सरकारी स्कूलों, खासकर बाढ़ प्रभावित जिलों के विश्वविद्यालयों सॉरी विद्यालयों में तरण ताल यानी स्विमिंग पूल बनाने का निर्णय लिया है? तो ये बिहार। ठीक है, next, Bihar smart prepaid meter installation के मामले में पूरे देश में किस स्थान पर है? तो ये पहले स्थान पर है। है, निम्नलिखित में से किस देश की सरकार के कला संस्कृति एवं विरासत मंत्रालय द्वारा 6 मई से 8 मई तक तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी महोत्सव का आयोजन किया गया? तो ये मॉरिशस में हुआ। नेक्स्ट, हाल ही में पिछले 50 वर्षों में अंडर 20 भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम में शामिल होने वाली बिहार की पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई है? तो ये बनी है खुशी कुमारी।
नेक्स्ट, भारतीय जनता पार्टी भाजपा के वरिष्ठ नेता और बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी का 13 मई 2024 को बहत्तर वर्ष की आयु में नई दिल्ली में निधन हो गया। उनके संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो उन्होंने बिहार सरकार में वित्त मंत्री के रूप में 11 बार बजट पेश किया था, यह एक रिकॉर्ड है, तो ठीक है। 1996 से 2004 तक वह राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता थे, तो दूसरा भी ठीक है। वर्ष 2005 में बिहार में एनडीए की सरकार बनी, तब वे बिहार के तीसरे उप उप मुख्यमंत्री बने, तो तीसरा कथन भी बिल्कुल सत्य है, इसका हो जाएगा डी, यानी कि उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट है, दिल्ली में संपन्न राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तरीय कौशल प्रतियोगिता इंडिया स्किल्स 2023-24 में बिहार के कितने प्रतिभागियों ने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये तीन। नेक्स्ट, बिहार के किस शतरंज खिलाड़ी को इंटरनेशनल चेस फेडरेशन द्वारा FIDE F I D candidate master 2024 का टाइटल दिया गया? तो ये रेयान मोहम्मद को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य के पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन विभाग के सचिव ने ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोतों को बढ़ावा देने के लिए भारत व राज्य दोनों में आ, की गई पहलों के बारे में वैश्विक जागरूकता बढ़ाने हेतु इंडोनेशिया के जकार्ता में फ्यूचर्स फोरम को संबोधित किया? तो ये बिहार के द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, Lancet regional health South East Asia journal में प्रकाशित नए शोध के अनुसार बिहार के शराब प्रतिबंध से दैनिक और साप्ताहिक खपत से जुड़े हुए 2.4 मिलियन मामलों को नियंत्रित किया गया। बिहार में शराबबंदी किस वर्ष लागू की गई थी? तो ये वर्ष 2016 में लागू किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बिहार के प्रमुख व्यक्तियों को नागरिक अलंकरण समारोह में पद्मश्री से सम्मानित किया। निम्नलिखित में इस पे कौन शामिल है? तो अशोक कुमार विश्वास, सुरेंद्र कुमार सॉरी सुरेंद्र किशोर और पंडित रा, रा, राम कुमार मल्लिक। तो उप, उपयुक्त सभी, डी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट है, बिहार का पहला स्टोमा क्लिनिक कहाँ खोला गया? तो ये आईजीआईएमएस पटना में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा देश का पहला राज्य है जिसने राज्य के लिए क्लाइमेट रेजिलिएंट और लो कार्बन डेवलपमेंट पाथवे विकसित किया है? तो ये बिहार है। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में खो खोखनाहा गांव के निवासियों ने कोसी नदी से उनके दुखों को कम करने के लिए सरकार की पहल की कमी के कारण लोकसभा चुनाव 2024 का बहिष्कार किया है? तो ये सुपौल। नेक्स्ट, पटना हाई कोर्ट ने अदालती आदेश का पालन नहीं करने पर नाराजगी जाहिर करते हुए किस विश्वविद्यालय पर 10 लाख रुपए का अर्थदंड लगाया है? तो ये वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय।
नेक्स्ट, बिहार के सरकारी स्कूलों में किस कक्षा के बच्चों को प्रत्येक मंगलवार को 100 मिलीलीटर दूध मिलेगा? तो एक से पाँच तक के की कक्षाओं के बच्चों को, ठीक। नेक्स्ट है, बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण बाढ़, भूकंप, लू, शीतलहर व वज्रपात वज्रपात जैसी आपदाओं के सटीक पूर्वानुमान के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ मिलकर काम करेगा? तो इसरो के साथ। नेक्स्ट है, हाल ही में बिहार के प्रसिद्ध प्रसिद्ध व्यक्ति कमलकांत झा का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो साहित्य से, ठीक। नेक्स्ट है, हाल ही में बंगाल की खाड़ी में चक्रवातीय तूफान जिसका असर मुख्य रूप से बिहार के उत्तरी भागों में देखने को मिला का नाम क्या था? तो ये रेमल था, रेमल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया जाएगा? तो संजय सिंह और राजेश कुमार शर्मा को, सी हो जाएगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कितनी बार विधान परिषद के सदस्य बने हैं? तो ये चार बार। नेक्स्ट है, खोकनाहा गांव के निवासियों ने किन चुनावों का बहिष्कार किया है? तो 2019 लोकसभा, 2020 विधानसभा और 2024 लोकसभा चुनाव का। Next, the Lancet regional health South East Asia journal में प्रकाशित अध्ययन के अनुसार बिहार में शराब पर प्रतिबंध लगाने से कुल कितने घरेलू हिंसा के मामलों को रोका गया था? तो 2.1 मिलियन मामले को। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन से कथन सही है ये बताना है। तो पहला है, गोदावरी दत्त को 2019 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, ये सही है। गोदावरी दत्त को 2006 में शिल्प गुरु सम्मान दिया गया था, तो दूसरा भी सही है, इसका हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। नेक्स्ट, सुशील मोदी को पहली बार किस निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के लिए चुना गया था? तो 2004 में भागलपुर से। नेक्स्ट, आईआईटी पटना ने टाइम्स यंग यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कौन सा रैंक हासिल किया है? तो ये 117वां। नेक्स्ट है, मध्याह्न भोजन योजना के तहत कक्षा छः से आठ के बच्चों को हर मंगलवार को कितने ग्राम गर्म दूध दिया जाएगा? तो डेढ़ सौ ग्राम। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति बिहार में हिंदी चिकित्सा शिक्षा को सुविधाजनक बनाने के लिए गठित तीन सदस्यीय टीम का सदस्य नहीं है? तो इसमें राजेश वर्मा नहीं है, बाकी मिथिलेश प्रताप, राजेश कुमार और देवेंद्र प्रसाद ये तीनों हैं, ठीक। नेक्स्ट, कौन सी संस्था है जो बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के साथ नदी व्यवहार और बाढ़ पूर्वानुमान पर अध्ययन करने के लिए सहयोग करेगी? तो ये इसरो। नेक्स्ट, किस राज्य के बाद बिहार हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई कराने वाला दूसरा राज्य बनेगा? तो ये मध्य प्रदेश। नेक्स्ट, डॉक्टर कमलकांत झा को 2020 में साहित्य अकादमी पुरस्कार किस कहानी संग्रह के लिए मिला? तो ये गाछ रूसल अच्छी।
नेक्स्ट, किस संस्था ने पटना महिला कॉलेज को 3.51 सीजीपीए के साथ A dub A plus plus grade दिया है? तो ये राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद द्वारा, NAAC. Next, Forbes under thirty Asia Asia सूची में मुजफ्फरपुर की सपना सिन्हा को क्यों शामिल किया गया? तो बी मस्तिष्क मस्तिष्क और संज्ञानात्मक विज्ञान पर उनके अनुसंधान के लिए। नेक्स्ट है, कमलकांत झा ने पुरस्कार विजेता कहानी संग्रह किस भाषा में लिखी है? तो ये मैथिली में। नेक्स्ट, अर्थ व सांख्यिकी निदेशालय के द्वितीय अग्रिम अनुमान के अनुसार 2023-24 में खराब मानसून के बाद भी बिहार में रिकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादन का अनुमान कितना है? तो ये 190.67 लाख टन है। नेक्स्ट है, सोलर लाइट लगाने में बिहार का कौन सा जिला सबसे अव्वल है? तो ये बेगूसराय है। नेक्स्ट है, मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना की अवधि किस वर्ष तक विस्तारित की गई है? तो ये 2025-26 तक। नेक्स्ट, राष्ट्रीय दिव्यांग टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट में बिहार की टीम ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो ये चौथा। नेक्स्ट, बिहार के बोधगया में 25 दिनों के लिए विशेष यो, योगाभ्यास कार्यक्रम कब से प्रारंभ किया गया? तो ये 27 मई 2024 से। नेक्स्ट है, कौन सा कॉलेज नैक द्वारा ए प्लस प्लस ग्रेडिंग पाने वाला बिहार का पहला कॉलेज बन गया है? तो ये Patna women's college. Next, Bihar के राज्यसभा के लिए निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं तो बिहार से, तो ये उपेंद्र कुशवाहा और मनन कुमार मिश्रा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट, ब्राज़ील में आयोजित खगोल विज्ञान प्रतियोगिता में बिहार के किस प्रतिभागी को रजत पदक मिला है? तो ये पाणिनि को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन बिहार व देश के पहले डिजिटल भिखारी के रूप में पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो ये राजू प्रसाद थे। ठीक, और इस सेट का लास्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य के हरित आवरण और पर्यावरण संतुलन को बढ़ाने के लिए किस वर्ष तक पाँच करोड़ पौधे लगाए जाएंगे? तो 2025 तक। इसी के साथ हमारा सेट थ्री कंप्लीट होता है। देखने के लिए thank you, have a nice day, जय हिंद।